मा दुर्गा आपको अपनी नौ भुजाओं से बल, बुद्धी, एस्वर, सुख, सास्ट, दौलत, अभिजीत, जिर्भिक्ता, संपन्ता ये सोग आपको मिलें सांटी अमन के इस देश से अब बुराई को मिटाना होगा आतन की रावन का दहन करने आज फिर राम को आना होगा अधर्व पर धर्व की विजए, असत्य पर सत्य की विजए, बुराई पर अच्छाई की विजए, पाक पर पुन्य की विजए, अत्याचार पर सदाचार का विजए प्रोध पर ना छमा की विजय अज्यान पर ज्यान की विजय रावन पर सिर्वाम की विजय के प्रतीक पावन इस पर्व विजय दस्मी की आप सबों को हार्दिक सुबकामना है मित्रों आज हम जानते हैं कि इस दुर्गा पुजा दसहरा विज्या दस्मी के पीछे मुख्य उर्देश से क्या है दसहरे का यह पर पतीग देशवासी के लिए सहायक है क्योंकि इससे हमें कोई चीज सीख मिलती है अन्याय अत्याचार को सहने वाला व्यक्ति अधिक दोसी है बनिस्पत उसके यह अत्याचार करते हैं यह राश्चिय एक्ता को बन प्रदान करने वाला एक मत्र पर्व है दसहरे पर रावन बद यह स्पस्ट करता है कि किसी के द्वारा भी अत्याचार अधित देर तक नहीं चल सकता उसका अंत एक दिन निश्चित होता है इसी लिए अत्याचारियों को स्लायम पर नियंद्रन रखना चाहिए दसवरा काते वाहर हमारी भात्य परंपरा गोरो और संस्कृति का पर्टेक्षी करन कराता है यह रास्ट के उठ्थां के लिए अत्यावस्यत है यहुस्तो हमें सिच्छा देता है कि जीवन में राम के चरित्रों और आदर्सों का अनुसरन करें नकी रावन का तभी हमारी जीवन सुखी वस्सांथ रह सकती है मित्रों हमें अपने ब्यवहार को पेटोलना है आकलन करना है कि कहीं न कहीं हमारे दिंचरिया में कहीं कुछ रावन के गुर्टो नहीं आ रहे है हम राम के गुन से कहीं दिव ये तो नहीं हो जा रहे है हमारे हर आचरन राम के गुनों से मैच होने चाहिए मित्रों इनहीं सभी गुनों को बखान करके अपने आचरन में लाने के लिए याद दियाने के लिए हम ये विज्या दस्मी पर्व मनाते हैं और ये इसका मनाने का प्रमुखुद्दे से तभी साथक होगा जब हम इसे आचरन में लाएंगे रावन ने परस्त्री सीता महिया का हरन किया था इस तरह से कई बुराईया थी उनमें रावन में इन सबों का आकोम हमें करना है मित्रों हमें आत्म औलोकन करना है और तभी हम धार्मिक बन सकते हैं और इस बिज्य दस्मी मनानी के पीछे हम इसके सारे लाव उठा सकते हैं हम इन राश्चिर चेतना के प्रतीक महान परवों को अधिक अधिक प्रसंदता और उल्लास से मनाते हैं समाज में सहानु भोती और संबेदना का प्रचार करना चाहिए हमें और पुसु बल्ली जैसे बूरी प्रथाओं का हमें तो अंति ही कर देना चाहिए हाने चाहिए कि इन सुभु परगों से सिच्छा गरन करें और उत्साहों का आयोजन कर अपने गौलों की और भी बृधी करें ओमित्रों आज आपने इस लगू वीडियो में देखा यह दसहरापर्व हर वर्स इवो इवो से आ रहा है और हम बड़ी धूम धाम से पूजा अर्चना करते हैं और इसके पीछे छिपे हुए था नीती को उद्देश को समझते हैं और अपने ब्यवहार में लाते हैं और राम के यथा संभव हर गुन को अपनाते हैं सराहना करते हैं यही संकल्क लेने का आज दिन है इस नौडात्री के आउसर पर आप सबों को धेर सारी सुभ काम नए दुर्जा पूजा के आउसर पर बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बने रहने के लिए टहाँ अपर